आज की इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं HFCL स्टॉक के बारे में। इस स्टॉक को डिस्कस करने का मुख्य कारण ये है कि लास्ट ट्रेडिंग सेशन में इस स्टॉक में मोर देन सिक्स परसेंट तक की तेजी दिखी थी एक कंसोलिडेशन जोन के बाद, और ये इसीलिए इसके पीछे के कारण को भी हमने दिखाया कि बीएसएनएल को 4G के ऑर्डर के इक्विपमेंट के लिए देखेंगे twenty six thousand eight twenty crore के गवर्नमेंट से अप्रूवल मिलते हुए दिखा था, जिसको हमने ब्रीफली डिस्कस करा था, तो यहाँ इग्नोर करेंगे। और यहाँ देखें तो कंटिन्यूअस स्टॉक और परफॉर्मिंग रहा है। निफ्टी फाइनेंशियल सेक्टर को देखें तो, निफ्टी सर्विस सेक्टर को देखें तो यहाँ देखेंगे म्यूचुअल फंड की कंटिन्यूअस बाइंग दिख रही है और व्यू काफ़ी बुलिश है। टेक्निकली देखेंगे तो एक जोन यहाँ देखेंगे हायर लो हायर हाई के ट्रेंड को फॉलो कर रहा है, एक चैनल को फॉलो कर रहा है और इसका ब्रेकआउट 84 85 के आसपास दिख रहा है, जिसके बाद इजीली इस स्टॉक में 92 से लेकर के 110 तक के इजीली लेवल्स दिखने वाले हैं विद इन मैक्सिमम थ्री मंथ के ड्यूरेशन में।